हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग microprocessor में लास्ट वीडियो लेक्चर में देख रहे थे Instruction बेस्ड ऑन ऑपरेशन, जिसमें हम लोग ने जो है फर्स्ट ग्रुप में Data Transfer group में लास्ट जो है हम लोग चार Instruction देखा था, है ना। Move, okay, move R one R two, move R M, move M R, M V I, L X I, R P. Okay, अब ये हमारा सिक्स नेक्स्ट छठा Instruction है L D A address, load direct accumulator. नाम ही है लोड डायरेक्ट एक्यूमुलेटर एड्रेस, यानी कि अगर इसका हम लोग एग्जांपल लेते हैं तो एल डी ए मान लेते हैं two zero six zero H. Okay, तो ये एल डी ए जो हमारा बना हुआ है एड्रेस के लिए बना हुआ है। यहाँ एक एड्रेस है तो ऑफकोर्स उस एड्रेस पे कुछ कंटेंट होगा, है ना। वो कंटेंट को कहाँ ट्रांसफ़र करना है ये बता रहा है डिस्क्रिप्शन में। ओके, एक्यूमुलेटर में जाएगा किसका, एड्रेस का जो भी कंटेंट हो उस एड्रेस का कंटेंट जाएगा एक्यूमुलेटर में। यानी कि ये जो गिवन एड्रेस है उस एड्रेस पे आठ बिट का कंटेंट होगा, है ना। वो आठ बिट का कंटेंट कहाँ जाएगा, एक्यूमुलेटर में। यानी कि इस एक्यूमुलेटर में two zero six zero H जो एड्रेस है उस एड्रेस पे जो भी डेटा है वो डेटा हमारा कहाँ जाएगा, एक्यूमुलेटर में। ये डबल ब्रैकेट ये शो करता है कि ये हमारा डेटा के बारे में बता रहा है वैसे, है ना। तो जैसे Instruction कोई भी सिक्सटीन बिट को फॉलो किया, then ये कैसा Instruction, थ्री बाइट Instruction. जैसे ही थ्री बाइट हुआ तो one byte one memory location, तो थ्री बाइट थ्री मेमोरी लोकेशन। यहाँ नाम ही बता रहा है लोड डायरेक्ट एक्यूमुलेटर। तो लोड डायरेक्ट यानी कि डायरेक्ट नाम दिया हुआ है, then it operates with direct addressing mode, that is clear, है ना। नाम, नाम से कुछ सीखना है। ओके, now अब यहाँ पे जो ऑपरेशन होगा, okay, it requires one opcode fetch तो होना ही होना है, हर एक Instruction के लिए ये मैंडेटरी है। ओके, जो भी ऑपकोड है उसको देना ही देना है। प्लस इसमें तीन मेमोरी रीड ऑपरेशन होगा, तीन मेमोरी रीड ऑपरेशन। How, okay, एक ऑपकोड फेच के लिए जो इसका ऑपकोड है, ओके, सिंपल। अब ये जो हमारा है एड्रेस, ओके, उस वो एड्रेस कितना का है, सिक्सटीन बिट का। तो एक मेमोरी रीड होगा एल एस बी के लिए, वन मेमोरी रीड, ओके, ये वन ऑपकोड फेच ऑपकोड के लिए, एमएसबी के लिए जो आठ बिट का है उसके लिए वन मेमोरी रीड, ओके, और उसके अंदर जो कंटेंट है उसके लिए one memory read, this one. आपको याद होगा जो भी मेमोरी है, मेमोरी के अंदर का जो डेटा है उसको हम लोग डेटा को रीड करने के लिए, आपको याद होगा M V move R M है ना, मूव आर एम में हम लोग मेमोरी नहीं पता है बट मेमोरी के अंदर जो भी डेटा है उस डेटा को रीड करने के लिए हम लोग लिए थे वन मेमोरी रीड ऑपरेशन। तो ये कितना हो गया, तीन मेमोरी रीड ऑपरेशन। तो टोटल मशीन साइकिल कितना हो गया, okay, then it requires one और ये one plus three four machine cycle. Then it requires कितना T state, four T plus three into three T one memory read के लिए, तो तीन तिया नौ चार थर्टीन टी स्टेट। क्योंकि यहाँ पे डेटा जो है सिर्फ कॉपी हो रहा है, then no any flags are affected, okay, कोई अफेक्टेड नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे कोई भी ए एल यू ऑपरेशन नहीं हो रहा है। तो ये हमारा क्या हो गया, एल डी ए एड्रेस, है ना। हम लोग नेक्स्ट Instruction देखेंगे, I think no problem इसको समझने में, है ना। Now see next instruction है हमारा L H L D, L H L D address, okay, L H L D load H L pair direct from the given address. H L pair, H L for H L pair, आपको याद होगा H L pair register pair है हमारा, है ना। तो ये कहता क्या है एक्चुअली कि अगर हम लोग सिंपल Instruction के बारे में बात करें तो ये बोल रहा है when this instruction is executed then the content of given address is transferred to the register L, HL pair में register L, and the content of next address is transferred to the register H, and address में जो भी आपका कंटेंट है यानी कि सोर्स का कंटेंट अल्टर नहीं होगा। कहने का सेंस क्या है कि जो भी आपका एड्रेस का कंटेंट है, ओके, वो एड्रेस का कंटेंट कहाँ जाएगा, एल में जाएगा। क्लियर, ओके। अब फिर एड्रेस प्लस वन का जो कंटेंट है वो कहाँ जाएगा, एच में जाएगा। क्लियर, ये यही Instruction कह रहा है, सिंपल। यानी कि when this instruction is executed then the data from the given address is transferred to the register L and the data of the next address is transferred to the register H. और इन दोनों का एड्रेस का जो कंटेंट होगा, ओके, वो सेम सेम रह जाएगा, यानी कि हम लोग कॉपी कर रहे हैं। तो कहने का मतलब क्या है कि सपोज Instruction है L H L D. Okay, तो एल एच एल डी क्या कहा भाई? एल एच एल डी ये कहा कि two zero six zero H address का जो डेटा है वो एल में जाएगा। ओके, इसका नेक्स्ट क्या होगा? Two zero six one H, इसका जो डेटा है वो कहाँ जाएगा? एच में जाएगा। यही Instruction कर रहा है। ऑफ कोर्स अब यहाँ पे ये जो हमारा Instruction है, ओके, ये Instruction सिक्सटीन बिट को फॉलो कर रहा है, तो सिक्सटीन बिट को फॉलो कर रहा है तो three byte instruction, three memory location, है ना। अब चूंकि यहाँ पे L H L D D for direct है ना, तो D for direct load H L pair direct from the given address. Okay, then it operates with the direct addressing mode. Now अब यहाँ पे कितना मेमोरी साइकिल होगा, कौन कौन ऑपरेशन होगा, तो एक ऑपकोड फेज तो होगा ही होगा, है ना। नाउ दो एड्रेस है, ओके, तो दो एड्रेस है तो उसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, ओके, एड्रेस को रीड करने के लिए, एड्रेस को रीड करने के लिए हम लोग ने क्या किया कि टू जीरो सिक्स जीरो अगर एच अगर हम लोग रीड कर लिए तो automatically two zero six one H होगा, यानी कि हम लोग को सिर्फ एक एड्रेस को रीड करना है, है ना। तो सिर्फ एक एड्रेस को रीड करना है, यानी कि to read address, okay, address को रीड करने के लिए कितना, टू मेमोरी रीड, नहीं, एक एल एस बी को दूसरा एम एस बी को। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है कि सर फिर two zero six one S को ये रीड करेगा नहीं, टू जीरो सिक्स वन एस तो ऑटोमेटिक आना है, है ना। ये Instruction ही कह रहा है कि नेक्स्ट एड्रेस, तो जब ये एड्रेस को रीड कर लिए तो प्लस वन करें तो नेक्स्ट एड्रेस ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो एक एड्रेस को रीड करने के लिए टू मेमोरी रीड हो गया। बट इस एड्रेस पे जो डेटा है और इस एड्रेस पे जो डेटा है दोनों को रीड करना होगा, है ना। Then to read the data, okay, अगर हम लोग इस एड्रेस का डेटा रीड करेंगे तो उसके लिए वन मेमोरी रीड, ओके, फिर इस एड्रेस का रीड करेंगे तो वन मेमोरी रीड। ध्यान से समझिएगा, है ना। यहाँ पे एक एड्रेस को रीड कर लिए उसके लिए two memory read, next address को रीड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये Instruction ऑटोमेटिकली वन से इंक्रीमेंट कर दे रहा। बट इस एड्रेस पे डेटा कुछ और है और इस एड्रेस पे डेटा कुछ और है, तो दोनों एड्रेस पे डेटा को रीड करने के लिए वन वन मेमोरी रीड, यानी कि टोटल हमारा कितना, फोर मेमोरी रीड, नहीं तो फोर मेमोरी रीड हो गया तो वन प्लस फोर Five machine cycle. Okay, तो फोर टी एस के लिए थ्री इंटू फोर टी, चार तीन बारह चार सोलह, sixteen T state. No any flags are affected, क्योंकि कोई भी ए एल यू ऑपरेशन आपका नहीं हो रहा है, है ना। That's so simple. Now हम लोग नेक्स्ट Instruction देखेंगे। नेक्स्ट Instruction हमारा क्या है, just see L D A X R P, है ना, आठ L D A X R P, simple X है तो आर पी, है ना। ये क्या कर रहा है, L D A X R P, load, load the accumulator from the given register pair. यानी कि अगर हम इसका एग्जाम्पल पाना चाहें, ओके, तो L D A X B, okay, B X है तो यहाँ पे रजिस्टर पेयर के लिए यूटिलाइज हो रहा है, तो ये बी मतलब रजिस्टर पेयर बी सी। अगर यहाँ पे हम लोग लिखते L D A x D यानी कि रजिस्टर पेयर डी, अगर हम लोग लिखते L D A x H यानी कि एच एल, ओके, तो यहाँ पे ये एल डी एक्स बी, तो ये कह क्या रहा है कि जो भी रजिस्टर पेयर का कंटेंट है, ओके, जो भी रजिस्टर पेयर का कंटेंट है वो कहाँ चला जाए, एक्यूमुलेटर में, है ना, सिंपल। ओके, तो वो एक्यूमुलेटर में चला जाए, यानी कि अगर इसका एग्जांपल ले तो एक्यूमुलेटर में चला जाए किसका कंटेंट, रजिस्टर पेयर बीसी का, इसका ओके, डी का जो रजिस्टर पेयर है वो एक्यूमुलेटर में, एच एल का जो है आपका एक्यूमुलेटर में। तो चूंकि ये ये जो आपका Instruction है वो एक लेटर को फॉलो कर रहा है, तो जब लेटर को फॉलो कर रहा है तो कितना Instruction, कितना बाइट, वन बाइट Instruction, तो one memory location simple. It operates with, okay, चूंकि रजिस्टर पेयर यहाँ इन्वॉल्व है तो ये register indirect addressing mode, simple. Okay, it requires one opcode fetch, और इसके अंदर जो डेटा है उसके लिए one memory read, so simple, data को रीड करने के लिए वन मेमोरी रीड। फिर one plus one, okay, two machine cycle, फिर four plus three seven T state, no any flags are affected. क्यों? क्योंकि किसी तरह का आपका ए एल यू ऑपरेशन नहीं हो रहा है। तो ये हम लोग एल डी ए का पढ़े, है ना, L D A, L H L D, L D A X R P. इसका ठीक उल्टा हम लोग एस टी ए का पढ़ेंगे, S T A, S, S H L D, S T X R P, ठीक उल्टा। ओके, और दोनों में कोई डिफरेंस नहीं, जस्ट सी। ओके, हम लोग नेक्स्ट Instruction देख रहे हैं, ये समझ गए। When this instruction is executed then the contents of the given register pair is copied और transfer to the accumulator. But यहाँ पे सोर्स का कंटेंट जो है वो क्या होगा, कभी चेंज नहीं होगा, है ना। नेक्स्ट Instruction हम लोग देखते हैं। ओके, नेक्स्ट Instruction हमारा क्या होगा, S T A address ninth. Okay, S T A address simple now see S T A address. Next हो गया हमारा एस टी ए एड्रेस। ये क्या कहता है, एस टी से store, store the content of accumulator to the specified address, है ना। यानी कि जो भी एड्रेस का कंटेंट है वो कहाँ जाएगा, जो भी एड्रेस दिया हुआ है। इसका ठीक उल्टा था एल डी ए एड्रेस, याद करो L D A address. Okay, ये सारा चीज़ सेम होगा। ये कह रहा था load the contents of address to the accumulator, ये एक्यूमुलेटर से एड्रेस में। ओके, तो अब यहाँ पे अगर हम लोग इसको एक्सप्लेन करना चाहें, है ना, अगर हम लोग इसको एक्सप्लेन करना चाहें तो सिंपल सोचो कि ये हमारा L D A S T A address, S T A two zero, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, बोर हो गया इसको लेते हुए, eight zero five zero H, ये हमारा एड्रेस। तो जो भी एक्यूमुलेटर का कंटेंट है वो कहाँ जाएगा, इस मेमोरी में, टू the memory. Okay, तो सबसे पहले जो इसका अपना ऑपकोड है, ओके, वन ऑपकोड फेच, जो भी ऑपकोड है उसको रीड करने के लिए वन ऑपकोड फेच, है ना। उसके बाद address, address L S B M S B के लिए two zero five zero H, to memory read, clear. Okay, अब ये डेटा को रीड नहीं करना, अब क्या करना है, राइट करना है, उसमें रीड करना था। ओके, फ्रॉम the memory जब डेटा जाएगा तो वन मेमोरी रीड ऑलवेज, तो यहाँ पे टू the memory जा रहा है। ऑफकोर्स एड्रेस है तो एक एड्रेस लोकेशन मेमोरी लोकेशन है ना। ओके, तो टू the memory हम लोग यहाँ पे लेते हैं, तो टू the memory के लिए वन मेमोरी राइट है ना। Okay, data Two address, okay, one memory write. वही हमारा एलडीए में क्या था, एड्रेस से फ्रॉम द मेमोरी जा रहा था, तो वहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, मेमोरी रीड ले रहे थे, बट यहाँ पे हम लोग क्या लेंगे, मेमोरी राइट लेंगे, बस डिफरेंस इतना ही है। ओके, तो when this instruction is executed then the content of accumulator is transferred to the given address. Okay, और एक्यूमुलेटर का जो कंटेंट होगा वो जस का तस ही रहेगा। तो ये एक एड्रेस को यानी कि 16 बिट, तो 3 बाइट Instruction, तो 3 बाइट के लिए 3 मेमोरी लोकेशन है ना, क्योंकि ये डायरेक्टली एक एड्रेस पे जा रहा है। ओके, तो it operates with the direct addressing mode. Okay, direct addressing mode. अब it requires one opcode fetch plus 2 memory read plus 1 memory write. Clear? उसमें क्या था, इसमें 3 मेमोरी रीड हो गया था। ओके, एक दो एड्रेस को पढ़ने के लिए और एक मेमोरी को रीड करने के लिए, मेमोरी से डेटा को जो जा रहा है रीड करने के लिए। तो यहाँ पे टोटल कितना हो गया भाई, मशीन साइकिल 1 प्लस 2 एक, okay, 3 4 machine cycle, four T plus two plus one three into three, तो तीन तीन नौ चार तेरह, thirteen T state. No any flags are affected, कोई भी फ्लैग्स अफेक्टेड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि किसी तरह का अरिथमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन नहीं हो रहा है। क्लियर? तो एलडीए एड्रेस और एसटीए एड्रेस में डिफरेंस क्या हुआ कि एलडीए एड्रेस में एड्रेस से एक्यूमुलेटर में जा रहा है और यहाँ पे एक्यूमुलेटर से एड्रेस में जा रहा है। तो से एड्रेस यानी कि टू the address जा रहा है, इसलिए मेमोरी राइट। ओके, और वहाँ पे फ्रॉम the address जा रहा था इसलिए मेमोरी रीड, है ना। तो ठीक जैसे हम लोग वहाँ पे L, L, L D A के बाद L, L H L D पढ़े, हम लोग अब यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, S H L D. Okay, तो एस एच एल डी क्या कर रहा है भाई, एस एच एल डी दसवां, एस एच एल डी। ओके, तो एस एच एल डी क्या कर, एल एच एल डी क्या कर रहा था, एल एच एल डी एड्रेस क्या कर रहा था कि एड्रेस का जो भी डेटा है, एड्रेस का डेटा एल में, फिर एड्रेस प्लस वन का डेटा एच में, यही था ना भाई एल एच एल डी में। ओके, अब ठीक उल्टा हो जाएगा यहाँ पे एस एच एल डी में, एल का जो डेटा है गिवन एड्रेस में और एच का जो डेटा है वो एड्रेस प्लस वन में जाएगा। क्लियर? उल्टा रिवर्स है ना, सेम सेम चीज। ओके, बस अब यहाँ पे क्या होगा कि एक ऑपकोड फेच को पढ़ने के लिए, ओके, आप मतलब जो भी ऑपकोड है उसको फेच करने के लिए one opcode fetch operation, यहाँ भी एड्रेस को रीड करने के लिए दो मेमोरी रीड, डेटा है ना, डेटा क्या हो रहा है, इसका डेटा इसमें, इसका डेटा इसमें। एल एच एल डी में इसका डेटा एड्रेस से, तो वन मेमोरी रीड इसके लिए, वन मेमोरी रीड इसके लिए था एल एच एल डी में। एस एच एल डी में to the address, to the address तो टू मेमोरी राइट, यानी कि one opcode fetch, two memory read और दो डेटा तो two memory write. Am I clear? नहीं। नाउ यहाँ पे डिस्क्रिप्शन अगर हम लोग करें सिंपल, तो when this instruction is executed then the contents of register L is transferred or copied to the given address and the contents of register H is transferred to the next address. Okay, तो नेक्स्ट एड्रेस मतलब प्लस वन है ना। तो यहाँ पे ऑफकोर्स सिक्सटीन बिट एड्रेस है तो थ्री बाइट Instruction, तो तीन मेमोरी लोकेशन, चूंकि एड्रेस दिया हो तो डायरेक्टली एड्रेसिंग मोड होगा। अब यहाँ पे it requires one opcode fetch, इसका ऑपकोड के लिए, टू मेमोरी रीड एड्रेस को रीड करने के लिए, है ना, एस एच एल डी। ओके, और एड्रेस में जाने के लिए दो दो डेटा जा रहा है, दो एट बिट डेटा, तो टू मेमोरी राइट, तो दो दो चार एक पाँच, ओके, पाँच machine cycle, four into three T, चार तिया बारह चार सोलह, sixteen T state and no any flags are affected. Clear? तो ये एस एच एल डी भी क्या हो गया, एल एच एल डी का उल्टा हो गया। अब आप समझ गए होंगे नेक्स्ट Instruction क्या होगा, है ना। Next instruction is S T A X R P. अब इसका भी आप मीनिंग समझ गए होंगे, नहीं। S T X R P क्या कर रहा है, ये कह रहा है कि एक्यूमुलेटर का जो कंटेंट है वो कहाँ जाएगा, रजिस्टर पेयर में। L D A X R P क्या कह रहा था, L D A X R P कह रहा था कि जो भी आर पी का कंटेंट है वो एक्यूमुलेटर में जाएगा। जब टू the accumulator जाना हो तो L D A, L H L D, L D X R P. जब फ्रॉम the accumulator होना हो तो S T A, S H L D और S T A X R P. तो ऑफकोर्स इसका एग्जाम्पल क्या होगा, simple S T A X B, यानी कि इस एक्यूमुलेटर का कंटेंट कहाँ जा रहा है, रजिस्टर पेयर बी सी में। तो ये एक नंबर को फॉलो कर रहा है, तो वन बाइट Instruction, तो one memory location. Register pair है तो रजिस्टर Indirect addressing mode. Okay, अब क्या होगा बताओ। Okay, to the, to the register pair, register pair को हम लोग बाय डिफॉल्ट क्या लेते हैं, मेमोरी लेते हैं, है ना। तो one memory write, I think no problem, just tell me. नहीं, okay, one memory write, one opcode fetch plus one memory write. Memory write क्यों? Because to the memory, register pair को हम लोग एक मेमोरी की तरह ट्रीट करते हैं, जैसे एक एड्रेस को मेमोरी की तरह ट्रीट कर रहे हैं, है ना। तो वन मेमोरी राइट, तो one plus one two machine cycle, तो forty plus three T seventy state and no any flags are affected. तो टोटल हमारा हो गया अलेवन Instruction. ओके, अब लास्ट Instruction जो है इसमें Data Transfer group में बारहवा, ओके, जो कहता है एक्सचेंज, सिंपल। ओके, एक्सचेंज कह रहा है, एक्सचेंज एक स्पेशल Instruction है। ओके, एक्सचेंज मैंने क्या कहा, एक स्पेशल Instruction है। ये सिंपल क्या करता है, exchange the content of H L pair with the register pair DE, सिर्फ डीई के साथ, है ना। यानी कि जो भी एच एल पेयर का कंटेंट होगा वो किसके साथ एक्सचेंज होगा, रजिस्टर पेयर डीई के साथ, बस। ओके, यही ये कह रहा है। तो जब यही ये कह रहा है तो ऑफ कोर्स वन बाइट Instruction होगा, वन मेमोरी लोकेशन। ओके, अब ये चूंकि यहाँ पे जो है कुछ भी नहीं दिया हुआ है, एक रजिस्टर की बात हम लोग कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये जो ऑपरेट होगा ये रजिस्टर एड्रेसिंग मोड का बात होगा। Okay, I think okay, it operates with the register addressing mode. Okay, और यहाँ पे चूंकि कोई ऑपरेंड इसमें छिपा हुआ है तो वन मेमोरी रीड, तो वन मशीन साइकिल, तो forty state and no any flags are affected. तो ये हमारा हो गया Data Transfer group. अब हम लोग जो नेक्स्ट करेंगे ग्रुप वो है अरिथमेटिक ग्रुप, जिसमें हम लोग फ्लैग्स अफेक्टेड हो चुके अरिथमेटिक ऑपरेशन होगा, है ना, तो फ्लैग्स इसमें अफेक्टेड हो जाएगा। आई थिंक नो प्रॉब्लम नहीं। ओके, तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अरिथमेटिक ग्रुप के साथ। ओके, थैंक यू। इसको समझिएगा अच्छे से। Any problem then told me. Thank you.